जय हिंद दोस्तों, UPSC PYQ सीरीज़ में आपका स्वागत है। इस वीडियो में हम लोग हमारे जो कॉन्स्टिट्यूशन के प्रियम्बल है उसमें आए यूपीएससी के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को सारे करेंगे। तो प्रियम्बल से काफ़ी सारे क्वेश्चन आते हैं। यूपीएससी के डिफरेंट एग्जाम में बहुत सारे क्वेश्चन प्रियम्बल पर पूछे गए हैं, उन सारे क्वेश्चन को समझेंगे, लेकिन उससे पहले इस पर हम लोग ब्रीफ में बात कर लेते हैं। तो ये बुक आप सबको पता है, लक्ष्मीकांत बुक है, और इसी से हम लोग समझ लेंगे प्रियम्बल को। इसके बाद खूब सारे यूपीएससी के द्वारा जितने भी क्वेश्चन पूछे गए हैं वो सारा कवर कर लेंगे। तो सबसे पहला सवाल ये उठता है कि प्रियम्बल, जैसा कि नाम से ही पता है, एक प्रीफेस है, आइडेंटिटी कार्ड है हमारे कॉन्स्टिट्यूशन का। तो ये बात आपको ध्यान रखनी है कि जो अमेरिका है, अमेरिकन कॉन्स्टिट्यूशन, वो दुनिया में ऐसा पहला देश था जहाँ पे प्रियम्बल का कॉन्सेप्ट देखने को मिला। तो बहुत बार ऐसा क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कि बताइए इंडियन प्रियम्बल किस देश से इंस्पायर्ड है या किस देश ने सबसे पहले प्रियम्बल की शुरुआत की, तो आंसर होगा USA, United States of America. बहुत सारे कंट्रीज या इनफैक्ट इंक्लूडिंग इंडिया ने इस प्रैक्टिस को अडॉप्ट किया और हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में प्रियम्बल जो है वो रेफर करता है इंट्रोडक्शन और प्रीफेस को। इसमें क्या देखने को मिलता है, हमारे पूरे संविधान का सार देखने को मिलता है। जैसे अगर आप कोई बुक ओपन करते हैं तो बुक के फर्स्ट पेज में क्या होता है, एक प्रीफेस होता है, राइट। उस प्रीफेस में कंटेंट दिया जाता है कि बताइए कौन-कौन सी चीज़ें चैप्टर में आगे चल के हम लोग बात करेंगे, उस कंटेंट पर बात की जाती है। तो इसी तरह से हमारे देश, हमारे संविधान का जो प्रियम्बल है वो क्या रेफर करता है, इंट्रोडक्शन और प्रीफेस को, और बताता है कि हमारे कॉन्स्टिट्यूशन की समरी क्या है, जिस्ट क्या है, उसका सार क्या है, एसेंस क्या है। और काफ़ी एमिनेंट जूरिस्ट थे एन ए पालकीवाला, इनके, इनकी, इनका जो बहुत फेमस कथन है कि जो प्रियम्बल है वो आइडेंटिटी कार्ड है हमारे कॉन्स्टिट्यूशन का। ये बात भी आपको ध्यान रखनी है। बहुत बार स्टेट पीएससीज और नॉन यूपीएससी एग्जाम में जनरली इस तरह के स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चन आते हैं, बट यूपीएससी में भी बहुत बार सीडीएस और एनडीए में स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चन ऑलरेडी पूछे गए हैं। अब दोस्तों इस प्रियम्बल की शुरुआत कैसे होती है, तो इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन का प्रियम्बल आपको देखने को मिलेगा ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन पर आधारित। आपको याद होगा इससे पहले हमने already three chapters previous year question कर लिया है, अ, पॉलिटी से। तो वहाँ पे आपने देखा होगा कि जो ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन है वो हमारे कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली में थर्टीन दिसंबर नाइनटीन फोर्टी सिक्स को हमारे देश के पहले प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू जी के द्वारा रखी जाती हैं। और ये जो ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन है, उद्देश्य प्रस्ताव, यही आगे चल के प्रियम्बल का रूप लेता है। तो यहाँ पे आप पढ़ सकते हैं कि it, it was adopted by our constituent assembly. और अमेंड कब किया गया, तो अभी हम लोग बहुत सारी बातों पर, अ, बात करेंगे कि अमेंड हो सकता है या नहीं, बट आपको यहाँ पे ध्यान रखना है कि हमारे देश, हमारे कॉन्स्टिट्यूशन का जो प्रियम्बल है उसमें अमेंडमेंट किया गया है। और अमेंडमेंट कौन सा था, फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट। कौन से तीन वर्ड जोड़े गए, तो एक निमोनिक आप याद रख लीजिए, SIS, S I S, socialist integrity और सेक्युलर।
क्योंकि क्वेश्चन जब आएंगे ना आप तुरंत इससे एलिमिनेट कर लेंगे। तो हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के प्रियम्बल में फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट, आपको पता होगा forty second constitutional amendment act के बारे में, मिनी कॉन्स्टिट्यूशन यानी मिनी संविधान यानी लघु संविधान, छोटा संविधान कहा जाता है, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा अमेंडमेंट देखने को मिला फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट एक्ट के तहत। तो ये बात आप ध्यान रखेंगे, इस निमोनिक से आप काफ़ी आसानी से याद रख सकते हैं। नाउ एक बात और बता दूं, जैसे सेक्युलर की बात की जा रही है तो क्या हमारे, हमारी कंट्री पहले सेक्युलर नहीं थी? ऑफकोर्स सेक्युलर थी, but the thing is explicitly mention preamble के अंदर नहीं था। अगर आप देखें तो फंडामेंटल राइट में बहुत सारे आर्टिकल हैं जिनमें साफ-साफ धर्म की स्वतंत्रता दी गई है, बट ये सेक्युलर वर्ड जो है ये फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट एक्ट के तहत जोड़ा गया। इस बात को आप ध्यान रखेंगे। दोस्तों सबसे इंपॉर्टेंट कंपोनेंट की बात करते हैं हमारे प्रियम्बल का टेक्स्ट, क्योंकि अगर ये आपको याद है तो काफ़ी सारे क्वेश्चन आपके डायरेक्टली हो जाएंगे और ये आपको याद करना ही पड़ेगा। क्यों? क्योंकि क्वेश्चंस बहुत बार ऐसे पूछे जाते हैं जिनमें अगर आप जैसे बहुत बार पूछ लिया जाता है जस्टिस कितने तरह की है, तो अगर आपको ये प्रियम्बल याद है तो इसमें आपको कुछ सोचने की जरूरत नहीं पड़ेगी, तो इस तरह से काफ़ी आसानी से आप समझ लेंगे। तो सबसे पहले अगर आप देखें तो प्रियम्बल की शुरुआत होती है we the people of India, यानी हम भारत के लोग, यानी यहाँ पे जो सोर्स ऑफ अथॉरिटी है, जो पावर है, वो भारत की जनता के हाथों में है और यहाँ से इंडिया रिपब्लिक है, ये भी प्रूफ हो जाता है। तो आप समझ सकते हैं solemnly resolve to constitute India into a sovereign socialist secular democratic republic. तो यहाँ पे पांच तरह के, अ, मूल, अ, मूलभूत बिंदुओं पर बात की गई है, सोवरेन, सोशलिस्ट, सेक्युलर, डेमोक्रेटिक और रिपब्लिक। और इंडियन सिटीजन को क्या-क्या बातें सिक्योर करवाई जा रही हैं, जस्टिस तीन तरह की, सोशल, इकोनॉमिक और पॉलिटिकल, लिबर्टी दी जा रही है यानी स्वतंत्रता दी जा रही है विचारों की, एक्सप्रेशन की, बिलीफ की, फेथ की और वर्शिप की। इक्वलिटी बात की जा रही है, इक्वलिटी किसकी, स्टेटस की और अपॉर्चुनिटी की, और परमो-, and to promote among them all fraternity. यहाँ पे वर्ड पे फोकस करिए, फ्रेटर्निटी वर्ड भी था, एश्योरिंग the dignity, क्योंकि क्वेश्चन में बहुत बार पूछ लिया जाता है कि फ्रेटर्निटी वर्ड बाद में जोड़ा गया, बिल्कुल नहीं, तीन ही वर्ड बाद में जोड़े गए हैं, सोशलिस्ट, इंटीग्रिटी और सेक्युलर। ये बातें अगर आप ध्यान में रखते हुए चलेंगे तभी हम लोग प्रीवियस ईयर क्वेश्चन करेंगे। आ, लगभग पच्चीस से भी ज़्यादा सवाल आए हैं यूपीएससी के डिफरेंट एग्जाम में, तो काफ़ी सरलता से वो सवाल सॉल्व हो जाएंगे। यहाँ पे देखिए इंडिविजुअल की गरिमा यानी डिग्निटी की बात की जा रही है और and the unity and integrity of the nation यानी राष्ट्र के एकता और अखंडता की बात की जा रही है। लेकिन आपको हमेशा ध्यान रखना है कि ये जो तीन वर्ड हैं, सोशलिस्ट, सेक्युलर और इंटीग्रिटी, ये तीन word forty second amendment act के द्वारा जोड़े गए, यानी पहले, अ, फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट एक्ट 1976 से पहले हमारे देश का प्रियम्बल कैसा, हमारे कॉन्स्टिट्यूशन का प्रियम्बल कैसा था, यूनिटी ऑफ the nation था। इंटीग्रिटी वर्ड को बाद में जोड़ा गया है। आगे समझिए, इन आवर कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली यानी हमारी इस संविधान सभा में this twenty six day of November 1949 do hereby adopt, enact and give to ourselves this constitution, यानी इस संविधान को हम लोग सौंपते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे twenty six day of November 1949 यानी ये डेट भी बताई जा रही है कि किस डेट को ये सबमिट हुई।
और दोस्तों हमारा प्रियम्बल क्या डिनोट करता है, ये फोर इंग्रेडिएंट बेसिकली देखने को मिलते हैं। पहला कि जो कॉन्स्टिट्यूशन है वो कहाँ से अथॉरिटी को, अथॉरिटी का सोर्स क्या है कॉन्स्टिट्यूशन का। तो प्रियम्बल में हमने साफ-साफ पढ़ा कि हम भारत के लोग यानी भारत की जनता अब से अपना, अ, जो अथॉरिटी है उसे डिराइव करती है हमारी कॉन्स्टिट्यूशन। इसके अलावा इंडियन स्टेट के नेचर को भी दिखाता है कि इंडिया के किस तरह का इंडियन, अ, जो हमारा रिपब्लिक सिस्टम है वो किस तरह के, अ, फॉर्मेट में है, सोवरेन है, सोशलिस्ट है, सेक्युलर है, डेमोक्रेटिक और रिपब्लिकन पॉलिटी देखने को मिलती है। उसके अला-, इसके अलावा संविधान के ऑब्जेक्टिव की भी बात की जा रही है कि किस तरह से जस्टिस, लिबर्टी, इक्वलिटी, फ्रेटर्निटी, ये सब ऑब्जेक्टिव्स हमें देखने को मिलते हैं। और अंत में हमने बात की कि 26 नवंबर 1949 डेट ऑफ एडॉप्शन को दिखाता है हमारे संविधान के। अब दोस्तों कीवर्ड को समझ लेते हैं। सबसे पहले सोवरेन का अर्थ क्या होता है। सोवरेन, सोवरेन का मतलब होता है सार्वभौम। सार्वभौम यानी इसका मतलब यह है कि इंडिया किसी भी कंट्री की डिपेंडेंसी नहीं है, ना ही कोई डोमिनियन है किसी भी देश की, बल्कि एक इंडिपेंडेंट स्टेट है। इंडिया से ऊपर कोई अथॉरिटी नहीं है और अपने इंटरनल और एक्सटर्नल दोनों तरह के अफेयर्स को कंडक्ट करने के लिए इंडिया एब्सोल्युटली फ्री है। और हालांकि 1949 में इंडिया ने अपने मेंबरशिप को, अ, डिक्लेयर किया, कंटिन्यू किया कॉमनवेल्थ ऑफ नेशन के रूप में और एक्सेप्ट किया ब्रिटिश को, अ, ब्रिटिश क्राउन को हेड ऑफ कॉमनवेल्थ, लेकिन इससे किसी भी प्रकार इनकी इंडियन सॉवरेनिटी पे कोई अफेक्ट नहीं पड़ता, यानी कोई प्रभाव नहीं देखने को मिलता। इसके अलावा इंडियन मेंबरशिप जो यूनाइटेड नेशन की है, इससे भी किसी प्रकार की सॉवरेनिटी पर लिमिट नहीं लगती। इंडिया एक एब्सोल्युटली सॉवरेन कंट्री है। नाउ बात करते हैं सोशलिस्ट वर्ड की। तो अभी जैसा कि हमने बात की सोशलिस्ट, इंटीग्रिटी और सेक्युलर, ये तीन वर्ड हमारे प्रियम्बल में फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट एक्ट यानी संविधान में संशोधन करके जोड़े गए 1976 में। तो इसका मतलब ये नहीं कि इंडिया में, इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में सोशलिस्ट कॉन्सेप्ट नहीं देखने को मिलता था। काफ़ी पहले डीपीएसपी यानी जब हमारे संविधान की शुरुआत हुई तभी से डीपीएसपी में सोशलिस्ट, अ, टेंडेंसी देखने को मिलती है, लेकिन इसे एक्सप्लिसिटली बनाया गया जब यहाँ पे इस वर्ड को हमारे प्रियम्बल में जोड़ा गया। इसके अलावा अगर आप देखें तो 1955 से ही आबादी कांग्रेस सेशन जब हुआ था उसी टाइम से सोशलिस्ट पैटर्न ऑफ सोसाइटी की एडॉप्ट करने की रेजोल्यूशन कांग्रेस पार्टी ने ली थी। इसके बाद अगर आप देखें तो जो इंडियन ब्रांड ऑफ सोशलिज्म है वो एक डेमोक्रेटिक सोशलिज्म है। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी आया है हाल ही में सीडीएस में। तो इंडियन ब्रांड ऑफ सोशलिज्म क्या है? डेमोक्रेटिक सोशलिज्म है, ना कि एक कम्युनिस्टिक सोशलिज्म। कम्युनिस्टिक सोशलिज्म, अ, अगर आप देखें तो यहाँ पे बात की जा रही है which involves the nationalisation of all means of production and distribution and the evolution of private property. यानी कम्युनिस्टिक सोशलिज्म में क्या देखने को मिलता है कि सभी तरह के प्रोडक्शन और डिस्ट्रीब्यूशन को नेशनलाइज कर दिया जाएगा और प्राइवेट प्रॉपर्टी को कंप्लीटली अबॉलिश कर दिया जाएगा। लेकिन डेमोक्रेटिक सोशलिज्म में अगर आप देखें तो एक मिक्स्ड तरह की इकोनॉमी देखने को मिलती है जहाँ पे पब्लिक और प्राइवेट दोनों सेक्टर को एग्जिस्ट साइड बाय साइड कर सकते हैं। ना दोस्तों आगे बात करते हैं सेक्युलर की। तो फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट एक्ट के द्वारा इस सेक्युलर वर्ड को जोड़ा गया हमारे प्रियम्बल में। However as the Supreme Court said in 1974, although the word secular state were not expressly mentioned in the constitution, there can be no doubt that constitution maker wanted to establish such a state and accordingly. तो इस पर मैंने आपको ऑलरेडी बता भी दी कि ऐसा नहीं है जब सेक्युलर वर्ड नहीं था तो यहाँ पे हमारे कॉन्स्टिट्यूशन मेकर ने सेक्युलर स्टेट की बात नहीं की है। यहाँ पे साफ साफ फंडामेंटल राइट्स के रूप में आर्टिकल 25 टू 28 यानी फंडामेंटल राइट्स में जहां पे धर्म के स्वतंत्रता की बात की जाती है, फ्रीडम ऑफ रिलीजन की, वो ऑलरेडी हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में इंक्लूडेड है। जो इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन है वो पॉजिटिव कॉन्सेप्ट ऑफ सेक्युलरिज्म को एम्बॉडी करता है, ये बात आपको ध्यान रखनी है। देखिए दो तरह के सेक्युलरिज्म देखने को मिलते हैं, पहला नेगेटिव और दूसरा पॉजिटिव। तो हमारे इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन ने पॉजिटिव कॉन्सेप्ट ऑफ सेक्युलरिज्म को अडॉप्ट किया है, यानी यहाँ पे बात की जा रही है, अ, सभी, अ, जो हमारे कंट्री के सभी रिलीजन है उनमें पॉजिटिव, अ, कॉन्सेप्ट ऑफ सेक्युलरिज्म देखने को मिलता है, यानी जो सारे ही रिलीजन है उनको सेम स्टेटस और स्टे और सपोर्ट स्टेट के द्वारा दिया जाएगा, यानी इक्वल स्टेटस और सपोर्ट की बात की जा रही है। अ, दोस्तों सेक्युलरिज्म में जैसे मैंने दो टाइप की बात की, पहली नेगेटिव और दूसरी पॉजिटिव। तो इंडियन सेक्युलरिज्म पॉजिटिव कॉन्सेप्ट को दर्शाता है जबकि वेस्टर्न सेक्युलरिज्म नेगेटिव। तो ये तो पॉलिटिकल साइंस ऑप्शनल वालों को काफ़ी अच्छे से पता होगा, बट आजकल अगर आप देखें तो प्रीलिम्स में जो पॉलिटी क्वेश्चन है उनका नेचर थोड़ा पॉलिटिकल साइंस ओरिएंटेड होता जा रहा है। जैसे अगर मैं बात करूं सिविल सर्विसेज twenty twenty, twenty twenty के बाद से तो काफ़ी बदलाव देखने को मिल रहा है, इसलिए आपको कुछ चीज़ें, कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक्स काफ़ी अंदर तक जा करके समझ लेनी चाहिए। आ, जैसे सोशलिज्म वाला कॉन्सेप्ट है या गांधीयन मार्क्सिज्म, ये कुछ टॉपिक हैं जो आपको अच्छे से समझने चाहिए अगर आप सिविल सर्विसेज के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं तो पॉलिटी को लेकर के। आ, जैसे बहुत एक बार क्वेश्चन पूछा गया हाल ही में I think twenty twenty में कि गांधीज्म और मार्क्सिज्म के कॉन्सेप्ट को मिक्सअप करके पूछा गया था, तो ऐसे क्वेश्चन भी बन रहे हैं। तो देखिए सेकुलरिज्म में अगर हम लोग बात करें वेस्टर्न वर्सेज इंडियन सेकुलरिज्म की, तो यहाँ पे देखने को मिलेगा कि स्टेट सपोर्ट करती है रिलीजियस रिफॉर्म को, लेकिन इंडियन सेकुलरिज्म में स्ट्रिक्ट नॉन इंटरफेरेंस देखने को मिलता है रिलीजन और स्टेट के बीच, और किसी प्रकार की इंटरफेरेंस एक दूसरे के अफेयर में नहीं दी जाती। और अगर आप वेस्टर्न सेकुलरिज्म यानी जो नेगेटिव कॉन्सेप्ट को दर्शाता है, यहाँ पे अगर आप देखें तो इक्वलिटी देखने को मिलती है डिफरेंट सेक्ट ऑफ रिलीजन की, इस पर एम्फेसाइज किया जा रहा है। लेकिन इंडियन सेकुलरिज्म में डिफरेंट रिलीजियस ग्रुप के बीच की इक्वलिटी को, अ, एम्फेसाइज करना एक की कंसर्न है और लेस अटेंशन दी जाती है कम्युनिटी बेस्ड राइट को, लेकिन इंडियन सेकुलरिज्म में अटेंशन दिया जा रहा है माइनॉरिटी राइट्स को। इंडिविजुअल को सेंटर पे रखा जाता है, लेकिन यहाँ पे इंडिविजुअल और रिलीजियस कम्युनिटीज़ दोनों के राइट्स को प्रोटेक्ट किया जाता है। इसके बाद बात करते हैं डेमोक्रेटिक की। तो डेमोक्रेटिक के विषय में आपको पता होगा, डेमोक्रेटिक जैसा कि हमारे प्रियम्बल में ऑलरेडी मेंशन्ड है, ये डॉक्ट्राइन ऑफ पॉपुलर सॉवरेंटी को दर्शाता है, यानी possession of supreme power by the people, यानी लोगों के द्वारा सुप्रीम पावर को पजेस किया जाएगा। डेमोक्रेसी दो टाइप की देखने को मिलती है, डायरेक्ट और इनडायरेक्ट। डायरेक्ट डेमोक्रेसी में पीपल एक्सरसाइज करते हैं सुप्रीम पावर को डायरेक्टली, जैसे स्विट्जरलैंड के केस में देखने को मिलता है। और डायरेक्ट डेमोक्रेसी के चार पार्ट हैं।
डायरेक्ट डेमोक्रेसी की हम लोग बात कर रहे हैं, यानी जनता के द्वारा डायरेक्टली पार्टिसिपेट किया जाएगा डेमोक्रेसी में, जैसे रेफरेंडम हो गई, इनिशिएटिव हो गई, इसके अलावा रिकॉल और प्लेबिसाइट। अगर प्लेबिसाइट की बात करें तो यहाँ पे अगर आप देखें तो इंडिया में भी प्लेबिसाइट यूज़ हो चुका है ऑलरेडी। प्लेबिसाइट क्या होता है? Plebiscite Plebiscite is a method of obtaining the opinion in, of India's of people और any issue of public importance, यानी एक मेथड है लोगों के विचार जानने का किसी पब्लिक इंपॉर्टेंस को लेकर के। ये जनरली टेरिटोरियल डिस्प्यूट, डिस्प्यूट के लिए, डिस्प्यूट को सॉल्व करने के लिए यूज़ होता है। रेफरेंडम के विषय समझ लेते हैं, एक ऐसा प्रक्रिया, एक ऐसी प्रोसेस है जहाँ पे प्रपोज लेजिस्लेशन का इस्तेमाल किया जाता है, एक इलेक्टोरेट को रेफर किया जाता है ताकि डायरेक्ट वोट से सेटलमेंट करवाई जा सके। इनिशिएटिव क्या है? एक ऐसा तरीका है जहाँ पे पीपल किसी बिल को प्रपोज कर सकते हैं लेजिस्लेटर को ताकि इनेक्टमेंट किया जा सके। रिकॉल की बात करें तो एक ऐसा मेथड है जिसमें voters can remove a representative और an officer before the expiry of his term, यानी रिप्रेजेंटेटिव यानी जिसे जिस प्रतिनिधि को इलेक्ट किया गया उसे उनके एक्सपायरी जो उनका टर्म है, जो उनका टाइम पीरियड है, उसके एक्सपायरी होने से पहले ही हटाया जा सकता है जब वो अपने ड्यूटीज़ को डिस्चार्ज करने में फेल कर जाते हैं। तो नाउ बात करते हैं प्रियम्बल में मेंशन्ड एक बहुत इंपॉर्टेंट कीवर्ड रिपब्लिक की। देखिए, जो किसी भी देश की डेमोक्रेसी है उसे दो तरीके से क्लासीफाई किया जा सकता है। पहला तो मोनार्की के रूप में और दूसरा रिपब्लिक के रूप में। मोनार्की में क्या होता है, जो स्टेट का हेड होता है, देखिए हेड ऑफ द स्टेट का मतलब क्या होता है, प्रेसिडेंट होता है, आपको ध्यान रखना है, और head of the government prime minister होता है। ये बात भी बहुत बार पूछी जाती है। तो हेड ऑफ द स्टेट जो होता है, यानी जो राजा या फिर किंग या फिर क्वीन होती है, ये हेरिडिटरी पोजीशन को एंजॉय करते हैं। ये मोनार्की में होता है। मोनार्की का मतलब जहाँ पे सिंगल रूल देखने को मिलता है, that is he comes into office through succession, यानी यहाँ पे सक्सेशन देखने को मिलता है, एक आए फिर उनके यहाँ पे हेरिडिटरी पोजीशन के थ्रू फिर दूसरे राजा आए, इस तरह से देखने को मिलता है। एग्जाम्पल है इसका ब्रिटेन। लेकिन रिपब्लिक में क्या होगा, जो हेड ऑफ द स्टेट हैं वो हमेशा इलेक्ट किए जाएंगे डायरेक्टली या फिर इनडायरेक्टली एक फिक्स्ड पीरियड के लिए, जैसे अमेरिका की बात यहाँ पे एग्जाम्पल में दी गई है। Therefore, the term republic in our preamble indicates that India has an elected head called the president. यानी हमारे प्रियम्बल में जो वर्ड रिपब्लिक है वो ये दर्शा रहा है कि इंडिया में इलेक्टेड हेड यानी जो प्रेसिडेंट है उनका प्रोविज़न रिपब्लिक तरीके से देखने को मिलता है, यानी ये डायरेक्टली या फिर इनडायरेक्टली इलेक्ट किए जाते हैं। और हमें जैसा कि पता है इंडियन प्रेसिडेंट के इलेक्शन का प्रोसेस इनडायरेक्ट है और एक फिक्स्ड पीरियड देखने को मिलता है पाँच सालों के लिए। नाउ बात करते हैं न्याय की यानी जस्टिस की। तो जस्टिस जो प्रियम्बल में जो वर्ड मेंशन है जस्टिस, ये तीन तरह के बेसिकली जस्टिस की बात करता है, सोशल, इकोनॉमिक एंड पॉलिटिकल। और बहुत सारे प्रोविज़न है हमारे फंडामेंटल राइट्स और डायरेक्टिव प्रिंसिपल्स के अंदर जो इन चीज़ों को सिक्योर करता है। जैसे अगर बात करें सोशल जस्टिस की तो सभी सिटीजन के इक्वल ट्रीटमेंट को डिनोट कर, डिनोट करता है बिना उसके सामाजिक डिस्टिंक्शन के आधार पर, यानी caste, colour, race, religion, sex, इन चीज़ों के आधार पर किसी प्रकार का कोई भेदभाव नहीं देखने को मिलता, यानी सामाजिक न्याय की बात करता है। और इसके अलावा it means absence of privileges being extended to any particular section. तो लेकिन इसका मतलब ये है कि जो एब्सेंस है प्रिविलेजेस का किसी भी पर्टिकुलर सेक्शन को लेकर के नहीं देखने को मिलता। एंड इम्प्रूवमेंट इन द जो कंडीशन है बैकवर्ड क्लासेस की एंड वुमेन की। इकोनॉमिक जस्टिस की बात करें तो लोगों को इकोनॉमिक फैक्टर के आधार पर, जैसे वेल्थ में इनइक्वलिटी के आधार पर, इनकम, प्रॉपर्टी, इन चीज़ों के आधार पर किसी प्रकार का भेदभाव नहीं किया जाएगा। पॉलिटिकल जस्टिस की बात करें तो सभी नागरिकों को इक्वल पॉलिटिकल राइट दिए जाएंगे, जैसे पॉलिटिकल ऑफिसेज होल्ड करने की, इक्वल गवर्नमेंट में इक्वल वॉइस की, इन चीज़ों की राइट मिलेगी। दोस्तों ये क्वेश्चन सिविल सर्विसेज 2019 में पूछा गया है। आपसे पूछा जा रहा है इंडियन पॉलिटी के संदर्भ में आपको बताना है कि कौन सा अप्रोप्रिएट डेफिनेशन है लिबर्टी का। तो यहाँ पे पहला ऑप्शन दिया गया protection against the tyranny of political rulers, जो पॉलिटिकल रूलर्स की टायरेनी है उससे प्रोटेक्शन एक लिबर्टी है। रेस्ट्रेंट यानी जो अंकुश लगाए जाते हैं उसमें एब्सेंस यानी उससे, आ, उसका एब्सेंट होना लिबर्टी है। तीसरे में कहा जा रहा है opportunity to to do whatever one likes, यानी जिसे जो पसंद हो उस, उसे करने की आज़ादी ही लिबर्टी की डेफिनेशन है। और चौथे में कहा जा रहा है opportunity to develop oneself fully. तो देखिए इसका करेक्ट आंसर ऑप्शन डी है। आ, अपने आप को डेवलप करने की जो अपॉर्चुनिटी है वो लिबर्टी का सबसे अप्रोप्रिएट डेफिनेशन है। तो इस तरह के क्वेश्चंस में क्या है, अगर आप इन चीज़ों को समझते हैं तो ही आप काफ़ी अच्छे से आंसर कर पाएंगे, अदरवाइज फिर आपको इनमें कन्फ्यूजन आ सकती है। तो इसका भी जिस्ट यहाँ पे लक्ष्मीकांत में आप देख सकते हैं कि प्रियम्बल में जब बात की गई तो आगे लिबर्टी के बारे में बताया गया है कि लिबर्टी को प्रियम्बल में एलाबोरेट किया गया है कि वेरी एसेंशियल फॉर्मेट के रूप में इंडियन डेमोक्रेटिक सिस्टम के सक्सेसफुल फंक्शनिंग को लेकर के। लेकिन लिबर्टी का मतलब आपको ऐसा लाइसेंस नहीं मिल जाता कि आपको जो मर्जी है वो आप कर सकते हैं, and has to be enjoyed within the limitation mention in the constitution itself. तो कुछ लिमिटेशंस भी होंगी ही डेफिनेटली, अदरवाइज एक पर्सन की लिबर्टी कभी कभी दूसरे पर्सन की लिबर्टी को हार्म भी कर सकती है, इस वजह से यहाँ पे एक्सेप्शन देखने को मिलता है। तो जो लिबर्टी कंसीव की गई है प्रियम्बल और फंडामेंटल राइट में, ये एब्सोल्यूट नहीं है बल्कि क्वालिफाइड लिबर्टी देखने को मिलती है। लिबर्टी, इक्वलिटी और फ्रेटर्निटी का कॉन्सेप्ट कहाँ से देखने को मिलता है? तो फ्रांसीसी क्रांति से, सभी को पता है। नाउ बात करते हैं इक्वलिटी की। तो इक्वलिटी का मतलब क्या होता है? किसी सोसाइटी के किसी सेक्शन को स्पेशल प्रिविलेजेस का एब्सेंस होना ही इक्वलिटी कहलाता है। और जो एडिक्वेट अपॉर्चुनिटी है सभी इंडिविजुअल को लेकर के, उसके प्रोविजन की बात की जाती है बिना किसी भेदभाव के। यह है इक्वलिटी का मतलब। और प्रियम्बल में सभी सिटीजन को, इंडिया के सभी सिटीजन को इक्वलिटी ऑफ स्टेटस और अपॉर्चुनिटी की बात की गई है। और इसके अतिरिक्त अगर आप देखें तो जो फॉलोइंग प्रोविजन है फंडामेंटल राइट के, वो भी सिविक इक्वलिटी को इंश्योर करते हैं। जैसे इक्वलिटी देखने को मिलेगी लॉ के समक्ष, प्रोहिबिशन देखने को मिलेगा, किसी भी प्रकार के डिस्क्रिमिनेशन नहीं की जाएगी रिलीजन, रेस, कास्ट, सेक्स और प्लेस ऑफ बर्थ के आधार पर। अपॉर्चुनिटी के इक्वलिटी की बात की जा रही है, यानी समानता का अधिकार मिलेगा पब्लिक एम्प्लॉयमेंट में, जो कि आर्टिकल 16 है। अनटचेबिलिटी का एवोल्यूशन होगा, जो कि अगेन एक वेरी इंपॉर्टेंट इक्वलिटी का पार्ट है। इसके अलावा जो टाइटल्स अलग से दिए जाते हैं उसके भी एवोल्यूशन की बात की जाती है आर्टिकल 18 में।
अगला बात करते हैं फ्रेटर्निटी की। तो फ्रेटर्निटी का मतलब होता है भाईचारा, भ्रातृत्व। तो यहाँ पे बात भ्रातृत्व में आप देख सकते हैं कि ये एक सेंस ऑफ ब्रदरहुड को रिप्रेजेंट करता है और हमारा इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन प्रमोट करता है फ्रेटर्निटी की फीलिंग को। सिस्टम ऑफ सिंगल सिटीजनशिप, यानी जो सिंगल सिटीजनशिप दी गई है उसके तहत। इसके अतिरिक्त अगर आप देखें तो जो फंडामेंटल ड्यूटीज़ है जो आर्टिकल 51 ए में मेंशनड है, उनमें भी बात की गई है कि it shall be the duty of every citizen of India to promote harmony and the spirit of common brotherhood amongst all the people of India, transcending religious, linguistic, regional और sectional diversities, diversities. तो वही बात की जा रही है कॉमन ब्रदरहुड को प्रमोट करने की अब हमारे फंडामेंटल ड्यूटीज़ में भी। इसके अतिरिक्त प्रियम्बल में भी फ्रेटर्निटी है, तो यहाँ से आप समझ सकते हैं कि फ्रेटर्निटी के कॉन्सेप्ट पर बात की गई है। तो जो प्रियम्बल में फ्रेटर्निटी की बात की गई है, दो चीज़ों को, दो चीज़ों के लिए बेसिकली एश्योर करती है। पहली तो इंडिविजुअल की जो डिग्निटी है, जो गरिमा है, उसको लेकर के, और दूसरा जो हमारे नेशन की यूनिटी और इंटीग्रिटी है, यानी एकता और अखंडता को लेकर के। और हमें पता भी है कि जो वर्ड इंटीग्रिटी है ये फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट एक्ट के द्वारा प्रियम्बल में जोड़ी गई। हमारे काफ़ी प्रेमिनेंट कॉन्स्टिट्यूशनल, अ, मेंबर थे के एम मुंशी, उनकी अगर जो कि ड्राफ्टिंग कमेटी के भी अगेन मेंबर थे, इन्होंने बताया है फ्रेज जो डिग्निटी ऑफ द इंडिविजुअल है, इसका सिंपल सा मतलब ये नहीं है कि सिर्फ मटेरियल बेटरमेंट होगा, बल्कि ये बात करता है एक डेमोक्रेटिक सेटअप को मेंटेन।
इसके अलावा।
ये भी बात की जाती है जो एवरी इंडिविजुअल की पर्सनालिटी है वो एक सेक्रेड है। दोस्तों इस लेक्चर में इतना ही रखते हैं क्योंकि काफ़ी लेंदी हो जाएगा ये। नेक्स्ट लेक्चर में हम लोग बात करेंगे प्रियम्बल के सिग्निफिकेंस की, और इसके बाद प्रियम्बल हमारे कॉन्स्टिट्यूशन का पार्ट है या नहीं, अगर है तो फिर कौन कौन सी बातें ये शो करता है, इन चीज़ों को समझेंगे। और एट the end हम लोग बात करेंगे प्रियम्बल को अमेंड किया जा सकता है या नहीं। और इसके अलावा ये सब चीज़ें करने के बाद लास्ट में हम लोग यूपीएससी के द्वारा जो पच्चीस से भी ज़्यादा सवाल पूछे गए हैं इस टॉपिक पर, उसे भी कवर करेंगे। उम्मीद है आपको ये वीडियो सीरीज़ पसंद आ रही होगी। Thank you so much.